Hello everyone, welcome to IFS. तो स्वागत करता हूं आपका मैं अपने आईएफएस के इस चैनल पे। मैं आपका अपना एजुकेटर सिद्धार्थ। आज मैं आपके सामने एक बहुत प्यारी और बहुत सुंदर वीडियो लेके आया हूं। अगर आपका जैम में स्कोर कम हो गया है, कई बच्चे इस चीज को लेके परेशान है कि सर मेरा पेपर खराब हो गया, अब क्या करूं। अरे भैया बहुत बढ़िया बढ़िया ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, आपको परेशान नहीं होना क्योंकि सोल्यूशन आपके हाथ में खुद है। तो अगर जैम का स्कोर कम है, अभी भी आपको कुछ ऐसी इंस्टीट्यूट हैं जो मिल सकती हैं जो कि आईआईटी से बेहतर हो सकती हैं। चलो बात करते हैं, सर क्या बात कर रहा है, ऐसा भी है, बिल्कुल सही बात बोल रहा हूं मैं। क्या क्या ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल हैं जो आपका पेपर खराब हो गया, आपको रोना नहीं है, बस और आगे काम करना है, टेंशन नहीं लेनी। मैं लेके चलता हूं सीधे आपको ऑफिशियल वेबसाइट से, जहां से आप ये सारी इंफॉर्मेशन खुद चेक कर सकते हो। जी हाँ बच्चे, हम चलते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पे और ये हम आ गए जैम की ऑफिशियल वेबसाइट पे 2024 की। आपके सामने है ऑफिशियल वेबसाइट, लिख रहा हुआ ऑर्गेनाइजिंग, ऑर्गेनाइजिंग इंस्टीट्यूट आईआईटी मद्रास। बिल्कुल सही बात है सर। तो देखो सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि अगर आपने जैम दिया है, होम पे चलते हैं सबसे पहले आप होम पे आओगे, ये आपके सामने वेबसाइट खोल के आ जाएगी, नो इशू। तो आपने जैम दिया, ये बात तो आपको बहुत क्लियर है कि अगर आपने जैम दिया है तो आपका आईआईटीज में एडमिशन हो जाएगा। अगर आपका रैंक आ गया, आप काउंसलिंग में फंस गए, उसमें मुझे नहीं लगता किसी भी हमारे एस्पिरेंट को डाउट है। ये वीडियो उन स्टूडेंट के लिए है जिनको ऐसा लगता है कि उनका जैम का पेपर तो खराब हो गया, अब वो क्या करें, क्या मेरा आईआईटी में एडमिशन होगा नहीं होगा, अब उससे बेहतरीन चीजें हमारे लिए बची या नहीं बची इस साल, या फिर हम अगले साल भी काम करें। इसी साल आपके हाथ में बेहतरीन चीजें हैं। बात करते हैं कि अगर आपका जैम नहीं हुआ है अच्छा, कोई बात नहीं, कौन से ऑप्शन अवेलेबल। देखो एडमिटिंग इंस्टीट्यूट में आप जाओगे, आपको पता है सारी आईआईटीज में आपको एडमिशन कहीं ना कहीं मिल जाएगा अगर थोड़ा बहुत बढ़िया स्कोर आ गया है, ठीक है। बहुत सारी आईआईटीज हैं, एमएससी फिजिक्स हर आईआईटी में अवेलेबल है, मोस्ट ऑफ द आईआईटीज में अवेलेबल। बट इसके अलावा हम कहाँ जा सकते हैं सर, इसके अलावा हम जैम के स्कोर को कहाँ यूज कर सकते हैं सर? देखो यहाँ पे जाना अपने को रिजल्ट शेयरिंग इंस्टीट्यूट में। देखो अब मुद्दा ये है आईएससी बैंगलोर जो कि टॉप इंस्टीट्यूट है, बट ये उन्हीं को मिलेगा जिनका जैम का पेपर बहुत अच्छा हुआ होगा, राइट। आईएससी बैंगलोर ऑप्शन आपके पास है जो कि जैम के बेसिस पे आपको एडमिशन दे देगा। बट इसके अलावा और कुछ ऑप्शंस भी हैं, दैट इज सीसीएमएन। आपको दिख रहा होगा जैम की वेबसाइट पे, आप एनआईटीज में भी बेटा एडमिशन ले सकते हो। सीसीएमएन की काउंसलिंग जो होगी वो आपकी जब भी होगी मैं आपको बता दूंगा, बट वो एक डिफरेंट काउंसलिंग होती है। आपको इसलिए आगाह किया जा रहा है ताकि आप एकदम तैयार रहें इन सब काउंसलिंग्स के लिए, क्योंकि सीसीएमएन की काउंसलिंग से भी आप कुछ एनआईटीज ऐसी हैं जो कई अपनी नई आईआईटीज से बेहतर हैं, राइट। आप वहां पे एडमिशंस ले सकते हो। जैसे आपको सब कुछ चेक करना है कि सीट मैट्रिक्स क्या है, सारी चीजें आपको इस सीसीएमएन की वेबसाइट पे मिल जाएंगी। आपको सीसीएमएन की वेबसाइट कहाँ से जाना है, जैम की ऑफिशियल वेबसाइट से ही मिलेगा। कहाँ पे गए थे अपन, एडमिशन में गए थे और रिजल्ट शेयरिंग इंस्टीट्यूट में गए थे, तो आपके सामने दो ऑप्शन आए थे। यहाँ से आईएससी बैंगलोर में आप जा सकते हो और सीसीएमएन में। हम जाते हैं सीसीएमएन पे, ठीक है। तो सीसीएमएन पे फोकस ज्यादा है क्योंकि अब यहाँ पे देखो क्या दिखा है, seat allotment result of national spot round has been declared, वो तो अलग बात है।
अब अगर आपको ये देखना है कि इंफॉर्मेशन में central list for reserve category ये तो हो गया, आपको बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी कि कौन से एनआईटीज़ में कितनी सीटें हैं, कहाँ पे क्या है, और सीट मैट्रिक्स 2023 यहाँ पे दिया गया है। सारी चीज़ें आपको यहाँ पे सीट मैट्रिक्स 2023 पे आप क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे दिख जाएगा, क्योंकि 2024 का भी आया नहीं है because C C M N counselling start नहीं हुआ। तो यहाँ पे आप इसी से आइडिया लगा सकते हैं। जैसे आपने सीट मैट्रिक्स 2023 खोला, यहाँ पे आपको क्या डालना है, टाइप ऑफ इंस्टीट्यूट। आप एनआईटी में जाना चाहते हो, आपके पास Indian Institute of Information Technology भी अवेलेबल है, आपके पास सेंट्रली फंडेड टेक्निकल इंस्टीट्यूट्स भी अवेलेबल हैं। इनमें से आप कोई भी चीज़ चूज कर सकते हो। फॉर एग्जांपल मैं एक एस्पिरेंट हूँ, मैं चाहता हूँ कि मैं चेक करना चाहता हूँ एनआईटी राउरकेला में कितनी सीटें हैं, तो मैंने क्या किया, फिर किसी भी पर्टिकुलर एनआईटी में कितनी सीटें हैं, तो मैंने यहाँ पे एनआईटी को सेलेक्ट किया। उसके बाद मैं यहाँ पे क्या करूँगा, इंस्टीट्यूट को सेलेक्ट करूँगा। सर देखो प्यार से कौन सी एनआईटी, बहुत सारे एनआईटीज हैं, एनआईटी अगरतला, आपको अपने हिसाब से पता है ना कि आपके बगल में अगर आप अपने पड़ोस में ही रहना चाहते हो तो आपको पता होगा ना कि मेरे यहाँ से कौन सी एनआईटी पास में है, तो उसके अकॉर्डिंग यू कैन चेक. अब एनआईटी कैलकट है, एनआईटी दुर्गापुर है, एनआईटी कर्नाटका है, एनआईटी अगरतला है, एमएनआईटी इलाहाबाद है, एमएनआईटी भोपाल है, एमएनआईटी जयपुर है, doctor Bhimrao Ambedkar National Institute of Technology है, बहुत सारे इंस्टीट्यूट है बेटा। ऐसा मत समझो कि आपका जैम का स्कोर हो गया तो जैम के स्कोर से आप केवल आईआईटीज में, अगर थोड़ा बहुत भी कम स्कोर है तो उन बच्चों के लिए कुछ एनआईटीज हैं यहाँ पे, मैक्सिमम हर एनआईटीज में आप एडमिशन ले सकते हो। पर मेरा ये है कि कुछ एनआईटीज आपके आईआईटीज से भी बेहतर है जो नई आईआईटीज हैं। तो सपोज करो मुझे चेक करना है कि मेरे पास एनआईटी कुरुक्षेत्र में कितनी सीटें हैं, मैंने यहाँ पे क्या किया, एनआईटी कुरुक्षेत्र को सेलेक्ट कर दिया। डिपार्टमेंट, अब मुझे डिपार्टमेंट चाहिए, चलो डिपार्टमेंट ऑफ फिजिक्स में आ जाओ। क्या है सर, डिपार्टमेंट ऑफ फिजिक्स। मुझे प्रोग्राम चाहिए, प्रोग्राम सर हमने देख लिया, प्रोग्राम क्या है, एमएससी फिजिक्स, बिल्कुल एमएससी इन फिजिक्स चाहिए सर। ग्रुप चाहिए सर, ग्रुप में मैंने क्या किया, ऑल ग्रुप बंद कर दिया। चलो अब यहां से आपको दिख के आ गया कि एनआईटी कुरुक्षेत्र में कितनी सीटें हैं सर। देखो एमएससी फिजिक्स की टोटल जो सीटें हैं हमारे पास कितनी है, 15। ओपन कैटेगरी में 5 हैं, ओपन पीडब्ल्यूडी कैटेगरी में 1 है, मतलब जो जनरल बच्चे पीडब्ल्यूडी में आते हैं, ईडब्ल्यूएस में 2 हैं और एससी में 2 हैं, एसटी में 2 हैं और ओबीसी में 4 सीटें हैं। तो टोटल आपके पास 15 सीटें हैं। तो इसी तरह से आप किसी भी एनआईटीज की सीट मैट्रिक्स को चेक कर सकते हो और आपको ये भी पता लग जाएगा कि कहाँ पे सीटें ज़्यादा हैं, कहाँ पे हमारे होने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है। तो काउंसलिंग में आप जब ऑर्डर फिल करेंगे तो वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले भी करेगा, ये बात भी आप ध्यान रखें। मैं आपको बता रहा हूं, अगर आपका जैम का स्कोर 40 से 45 या फिर 35 से 50 के बीच में भी है तब भी आपको एनआईटीज आराम से मिल जाएगा। तो एनआईटीज की सीसीएमएन की काउंसलिंग हर किसी को करानी है, ठीक है, और वो आपको देखना है कि कौन सी एनआईटी आपको चाहिए और उसमें सीट क्या है, उसके हिसाब से आप प्रेफरेंस रखेंगे। तो आप यहाँ से किसी भी एनआईटीज की सीट को आराम से चेक कर सकते हो। मैंने आपको प्रोसेस बता दिया, तो बिल्कुल घबराए ना। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ आपको पता ही है कि जैम का स्कोर खराब हो गया तो उससे बेहतर ऑप्शन क्या है, अभी आपका एग्जाम लगा हुआ है 14 तारीख को, और उस एग्जाम के लिए आपको बता दें आप तैयारी तो कर ही रहे हैं, उस एग्जाम के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि आपका जो एग्जाम लगा हुआ है वो चौदह तारीख को लगा हुआ है। मैं बोल रहा हूँ बेहतरीन बेहतरीन इंस्टीट्यूट हैं, B H U, D U, J N U और भी कुछ इंस्टीट्यूट हैं जो कई चीज़ों से बेहतर हैं आपके लिए। कुछ आई आई टीज़ हैं उनसे बेहतर हैं। B H U is very good institute. D U में आपका एडमिशन हो जाएगा तो बहुत बढ़िया रहेगा, जे एन यू में हो जाएगा। तो इसीलिए CUET के लिए रिवीजन करते रहो, समय बहुत कम है आपके पास, चौदह तारीख को पेपर है। आपको अगर फ्री में इतना सारा मटेरियल मिल रहा है, ये सब IFS की वेबसाइट पे अवेलेबल है। अगर अभी भी आपने CUET के PYQs नहीं लगाए हैं तो बेटा लगा लो, आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हो। कहाँ मिलेंगे? अगर आपको नहीं मिल रहे हैं तो सारे PYQ ईयर वाइज IFS की वेबसाइट पे अवेलेबल है, आप चेकआउट करें। सारे PYQs आपको ईयर वाइज मिल जाएंगे और सारे लगा डालो, कुछ नया नहीं करना है। CUET के लिए आपको सिर्फ रिवीजन करना है, PYQ लगाने, टेस्ट लगाने। CUET के लिए रिवीजन करना, PYQ लगाने, टेस्ट लगाने, रिवीजन करना, PYQ लगाने, टेस्ट लगाने। PYQ कहाँ से मिलेंगे सर? IFS की वेबसाइट से सारे ईयर वाइज PYQ फ्री में आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। पेपर का एनालिसिस भी पड़ा है, आपको पता रहेगा कौन से टॉपिक कितने इंपॉर्टेंट है हमारे पेपर के लिए। चौदह मार्च को जो पेपर होने वाला है, कुछ रिकॉर्डेड लेक्चर्स भी मिल जाएंगे, प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में सारी चीज़ें यहाँ पे I F S online dot com में आपको अवेलेबल है, आप जाके जरूर इसको चेकआउट करें। तो ये मेरा एक वीडियो था, आई होप आपको समझ में आया होगा कि अगर आप जैम के स्कोर के बेस पे एनआईटीज़ में कैसे काम कर सकते हो, एनआईटीज़ में कैसे चेक कर सकते हो, कितनी सीट्स अवेलेबल हैं, सारी चीज़ें मैंने आपको यहाँ पे क्लियर कर दी। आईएससीज के ऑप्शंस भी अवेलेबल हैं और एनआईटीज़ के अलावा आइजर्स के ऑप्शन भी आपके लिए अवेलेबल रहते हैं। कौन से ऑप्शन? आइजर्स के ऑप्शंस भी आपके पास अवेलेबल हैं जैम के स्कोर के बेस पे। उतनी सारी एम एन आई टीज़, एन आई टीज़ आपको मैंने बताई, उसके अलावा आइजर्स भी और आई एस सीज भी। बट I S C जो है वो टॉप बच्चों को ही मिलेगा जिनका रैंक अच्छा है, जिनका जैम का स्कोर अच्छा है, और आइजर्स में भी। बट एन आई टीज़ में आपका मोस्टली हर एक स्टूडेंट को काउंसलिंग कराना चाहिए क्योंकि आपके यहाँ पे एडमिशन होने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा है। ठीक है, तो आई होप आपको समझ में आया होगा, ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, कुछ वैल्यू ऐड हुई, कुछ यहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन मिली है, तो इसको अपने सारे मित्रों के साथ शेयर जरूर कर देना, क्योंकि एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। बच्चे इस टाइम पे डिमांड में कर रहे थे कि सर एक ऐसा वीडियो बना दीजिए, तो हमने सोचा इस वीडियो को बना देते हैं। अगर अच्छी लगी तो इसको सारे मित्रों के साथ शेयर करें। Thank you so much.